हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सिंदुगाटी सब्वेता से रिलेटेड 50 प्लस कोश्चन देखेंगे जो कि किसी भी परिशा की दिरिष्टी से जिसमें प्राचीन भारत से प्रशन आते हैं उसके लिए महत्वपूर है दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि प्राचीन भारत के कुछ प्रशनों के उत्तर अलग-अलग किताबों में अलग-अलग दिये रहते हैं तो अगर आपको किसी भी ऐसे प्रशन का उत्तर गलत लगता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं تم उाफिये शुरू कर 2 आपर हमारा पहला प्रश्न है सिंदुगाटी शबता संबन्डित है तो सिंदुगाटी संबता किसी उ applaud किसी संबन्दित है तो वह है आध्याथी आध्यासी की क्यूंसे की सही है सö लेख पक्की मिट्टी की मुहरों का अंकीत लेख पुरा तात्वी खुद्धार यहाँ पे अंसर कूछ चैगा वह जागा पुरा तात्वीख खुदाई तो मरा उजागा सी सही हो जाएगा अगला प्रशन है देखिए ख्रपास बैता की खोच किस वर्द हुई थी तो हुई तो जाना जाता है तो जाना जाता है कान सी यूग से अगला प्रशने देखें पांचवाँ परशन है अगला प्रशन का उत्खनन करने वाला प्रतम पूरा तत्वीद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था तो हड़पा का उतकरनन करने वाला कौन था जो उसके मातों को नहीं समझ पाया था तो वो था अलेकजेंडर कनिंगा देखे जब रेलवे की खुदाई चल लए थी रेलवे ट्रेक बिछाने के लिए तो हाँ पे जब अवसेश निकल लह थे तो इसने जो है उन पे ध्यान नहीं दिया और उनके उन पे सोधकार नहीं किया था अगला परशने देखे अगला परशने देखे हरपा सब बिता विस्तरित थी तो हरपा सब बिता का विस्तार कहा से कहा तक था हरपा सब बिता का विस्तार जो है वो पंजाब राजस्थान गुजरात उत्तर परदेश हरियाना सिंदु और बलुचिस्तान तक था तो हमार ज सहील हो जाएगा अगला प्रेश JACK है अगला प्रिशन है मोहन जोदोडों कहां किटमे से कहां परिस्तित просто और वह कहां परिस्तित फया पवुअ सिंद परांत में तरंचेज़ सी सही हो मोहन जोदलों से अगला प्रशन है देखें दस्वा प्रशन है मोहन जोदलों का सबसे बड़ा भवन कौन सा है तो मोहन जोदलों में खुद आई किसो में सबसे बड़ा भवन कौन सा मिला था तो वो मिला था अन्नागार क्या मिला था अन्नागार अगला प्रश्ण है देखे, सिंदु गाटी सब्वेता के निमलखित अस्थानों में से कौन सा अस्थान सिंदु नदी के किनारे कौन सा अस्थान था, तो वो था मोहन जोदलों अगला प्रश्ण है देखें सिंदु गाटी सब्वेता में काली बंगा निमलखित में से किसके लिए परसिद्ध है तो वो है मिट्टी के पात्र के लिए अगला प्रश्ण है देखें हरपा संस्कृति के संदर में सेलेकरित अस्थापति का परमार कहां से मिला है तो वो मिला है धौला वीरा से अगला प्रश्ण है देखें धौला वीरा किस राज मिस्थित है तो वो है गुजरात में अगला प्रश्ण हरपा काल का इन में से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था तो वो था धौला वीरा अगला प्रश्ण हर देखें निमल्कित में से कौन सा अस्थल घगघर एयों उसकी सायक नदियों की घाटी मीश्थित है तो वो है बनावली तो हमारा डिन सोर सही हो जाएगा अगला प्रशन है देखें निमिल्कित में से कौन सा अस्थल सिंदुगाटी की सब्विता से संब्वंदित नहीं है तो वो है पाटली पुत्र पाटली पुत्र जो है सिंदुगाटी की सब्विता से संब्वंदित नहीं है अगला प्रशन है देखे हडपा के काल का ताबे कारत किस अस्थान से प्राप्त हुआ है तो ताबे कारत कहां से प्राप्त हुआ है ताबे कारत हमें प्राप्त हुआ है दायमाबाद से अगला प्रशन है देखे लोथल किस नदी के किनारे वस्थित था तो वो था भोगवा अगला प्रशने देखें 20 प्रशना किस हडपाई अस्थल से फारस की मुद्रा प्राप्त हुई है किस हडपाई अस्थल से फारस की मुद्रा प्राप्त हुई है तो वह हुई है लोथल से अगला प्रशने देखें निमन में से कौन सा सिंदु घाटी का एक बंदरगा शहर मा कि थी सूर्कोटअता की खोज किस न की थी तो वो की थी जे पी जोसी ने किस अच्थल के एक कबरिस्तान से कलस सावाधान का साक्ष मिला है कहां से कलस सावाधान का साक्ष मिला है तो वो मिला है सूरकोटदा से अगला प्रशने देखे निम्नकित में से कौन सी सब्विता अपने नगर नियोजन के लिए परसिद्ध है कौन सी सब बैता अपने नगर नियोजेन के लिए प्रसित हैं तो वो है सिंदुगाटी की सर्शन हैं पच्छी सावा प्रस्न है जिए सिंदुगाटी सर्भैता के सहरों की गलिया कैसी थी तो वो चोड़ी और सीधी थी अगला प्रशने देखे, सिंदु गाटी सब्वेता की सबसे महत्वफूर वी सेस्ता क्या है? सिंदुगाटी सबयता की सबसे महचपूर की सेस्ता क्या है कि वहाँ की इमारते जो है वो पक्की इटोखी बेनीविती तो हमारा एंसर सही हो जाएगा अगला प्रशने देखिए कौन सा हडपाईन अगर तीन भागों में विवाजित था अगला प्रशने देखिए निमलिखित में से कौन सा एक हडपा सबयता से संबंधित नहीं है तो हडपा सबयता से क्या संबंध नहीं रखता है तो वो है अस्तंबो का निर्मार अस्तंबो का निर्मार जो है वो हडपा सबयता से संबंध नहीं रखता है हडपा सब्यता में बिरियत असनानागार के साक्ष कहां से प्राप्त हुया है तो वो हुआ है मोहन जेदरों से सभावावन का मुख्य द्वार किस दिशा में था तो वो था उत्तर दिशा में निमिल्खित में से किस अस्थल से यूगल सवाधान 200 संसकार का प्रमाण मिला है तो कहां से मिला है वो लोथल से मिला है यूगल सवाधान का साक्षि कहां से मिला है लोथल से अगला परशने देखे किस पसु के अवसेश सिंदुगाटी सबिता में प्राप्त नहीं हुए तो किस पसु के अवसेश जो है सिंदुगाटी सबिता में प्राप्त नहीं हुए तो वो सेर के सेर के अवसेश जो है सिंदुगाटी सबिता में कहीं भी नहीं मिले है निम्लखित में से एक सुमेलित नहीं है तो देखे विद्वान वर्ग को बैद का जाता था युद्धा वर्ग को जो है युद्ध करने वाले लोग होते थे व्यपारी वर्ग जो है वो चर्मकार नहीं था देखे वो व्यपार करते थे तो यह हमारा सी एंसर जो है यह सही हो जाएगा निबिल्कीद में से कौन सा एक हडपा बंदरगा है तो हडपा का बंदरगा इन वे से का है तो ओह है लोध कर अगला प्रशैसे देखें कि भारत में चादी के उपलब देता के प्राचिंतम साक्ष मिलते हैं तो भारत में चादी के उपलब देता के प्राचिंतम साक्ष कहां से मिलते हैं तो हडपा संस्क्रिती से अगला प्रश्ण है देखिए हडपा वासी किस वस्तु के उत्पादन में प्रथम थे हडपा वासी किस वस्तु का उत्पादन सबसे जादे करते थे तो वो करते थे कपास का अगला प्रश्ण है देखिए हडपा कालीन अस्थलों में अस्थलों से अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुए तो हडपा काल से अब तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुए डी डी मतलब लोहा लोहा से वो लोग परचीत नहीं थे अगला प्रशन है देखें सिंदुगाटी की खुदाई में मिले अवसेसों के ततकालीन व्यपारिक और आर्थी विकास के घोतक निम्न में से कौन से है तो इन में से कौन सा जो है वो व्यपारिक किससे संबंधित रखता तो वो मुद्राय मुद्राय जो है वेपार में परचलित थी अगला प्रशन है देखें सिंदुगाटी के लोग पूजा करते थे सिंदुगाटी के लोग किसकी पूजा करते थे तो वो करते थे पसुपती की देवी माता की पूजा किस से संबंधित थी देवी माता की पू चरहम मुल्ट के सबुए मुस्ता जोद्र अगला प्रश्वनाय परफिए सुझ करीड सुंघ कैसी कुरीट होë है तो में से निम्रखित में से किस पशुन कांगन हरप खेल संस्कृत की मुहरों पर नहीं मिला तो इसका जो है मुहरों पर अंकन नहीं मिला है तो वो घोडे का गोडे का अंकन जो है नहीं मिला है अगला प्रशने देखे पैताली सावा प्रशने सरवादिक संख्या में मनके का निर्मार किस से हुआ है तो मनके का निरमार किस से होता था तो वो पकियोगी मिट्टी जी से तेरा कोटा कहा जाता था अगला परशने देखे निम्नकित पसुऊं में किस एक का हडपा संस्कृति से प्राप्त मुहरों और तेरा कोटा कलाकिर्थी यों में नीरूपन नहीं हो गाता किसका नहीं हुए था गाय का गाय का जो है वो मुहरों पर अंकन नहीं हुए था अगला प्रशने देखेए सिंदु गाटी सब्वेता की लीप कौन सी है तो वो है अज्यात है क्योंकि वो जो है चितरों के माध्यम से अपनी भासा का आधान परदान करते थे तो जीसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है तो कौण हो जगाँ चोहता आवर जो है अग्याथ अगला प्रिशनेगे निंखीत में से कौन सा कारण हड़ा सब्लेटा के पतन के लिए उत्तरदाई नहीं है तो वो जो है जल परिवेर्तन ज्छब्पर परिवेर्तन हड़ा सब्लेटा तो वो निर्त्य करती हुई मूर्ती की अगला प्रस्ण है देखे सिंदुगाटे के सब्विता के लोग किसकी पूजा करते थे तो देखे जो प्रस्ण रिपीट हो गया तो फिर भी हम इसको कर लेते हैं किसकी पूजा करते थे तो वो पसुपती की दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो यह वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में सेयर करें जिसे की उनको भी इसकी जानकारी मिल सकें धन्या